जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं Pankaj sharma आप सभी का आपके अपने एग्ज़ाम हुआ चैनल में स्वागत करता हूं। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि इससे पहले दो वीडियो के अंदर हमने प्लांट हार्मोन की जो कंप्लीट क्लासेस है वो कर ली हैं, और आज हम लोग प्लांट हार्मोन के क्वेश्चंस को करने जाने वाले हैं, MCQ को क्वेश्चंस को करने वाले हैं, उनके ऊपर बेस्ड जो क्वेश्चन आते हैं उनको करने वाले हैं। दोस्तों इससे पहले दो क्लासेस के अंदर हमने कंप्लीट हार्मोन, प्लांट हार्मोन वाला पार्ट कर लिया है। हमने आपका जो बायोलॉजी का जो टॉपिक स्टार्ट किया है, बायोलॉजी जो स्टार्ट की है वो बॉटनी से स्टार्ट की है, और बॉटनी का पहले हमने सबसे पहला पार्ट जो कि आपका प्लांट हार्मोन है वो कंप्लीट कर लिया है। दोस्तों जिसको भी अगर बायोलॉजी के बॉटनी से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम्स है तो आप ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको बेनिफिट क्या होगा, बेनिफिट ये होगा कि आप प्लांट के जो भी बॉटनी के रिलेटेड जो भी टॉपिक्स है सारे कम्प्लीटली, चाहे वो आपके किसी एग्जाम में आते हो, चाहे आपके ssc के एग्जाम में आते हो या बैंकिंग के एग्जाम में आते हो, एयरफोर्स के एग्जाम में आते हो, किसी भी एग्जाम में आते हो, वो कम्प्लीटली यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं। ठीक है, तो फर्स्ट टॉपिक हम लोग कर चुके हैं। टॉपिक करने के बाद हम लोग उसके क्या करेंगे, सॉल्यूशंस की तरफ आएंगे, उसके क्वेश्चंस के तरफ आएंगे कि एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे आते हैं और हमें उसको कैसे सॉल्व करना है। ठीक है दोस्तों, तो आज बिना देरी किए हुए क्वेश्चंस को करते हैं। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने स्क्रीन पे है ना। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which plant hormone is responsible for saving the crops from falling. ठीक है, तो ऐसा कौन सा प्लांट हार्मोन है, ऐसा कौन सा पादप हार्मोन है जो कि फसलों को गिरने से बचाता है, यानी जो कि फसलों को गिरने नहीं देता है। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, तो मतलब हिंदी स्टूडेंट और इंग्लिश के स्टूडेंट दोनों में से किसी को प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। यहाँ पे हम दोनों चीज़ें लिखते हुए चल रहे हैं तो दोनों को समझने में दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो देख तो देखो दोस्तों, आपके जो तीन हार्मोन है, है ना, तीन हार्मोन है, वो एक प्रकार के कैग हार्मोन, जिसे हम कैग हार्मोन कहते हैं, वो आपके ग्रोथ हार्मोन है। वो क्या उनसे ग्रोथ हार्मोन। ठीक है, सी से क्या होता है, साइटोकाइनिन। ठीक है, <laughs> ए से क्या होता है, ऑक्सीन हार्मोन। ठीक है, और जी से क्या होता है, जिब्रेलिन हार्मोन। ये तीनों क्या वृद्धि हार्मोन है, लेकिन इनमें से जो ऑक्सीन हार्मोन है वो क्या करता है, आपके है ना जो फसलें होती है उनको गिरने से बचाता है। देखो जो आपका ऑक्सीन हार्मोन है वो क्या क्या काम करता है, एक तो कोशिका विभाजन करता है, एक कोशिका वृद्धि में सहायक है। पादप की कोशिका वृद्धि में सहायक हार्मोन कौन सा है, ऑक्सीन हार्मोन। पादप की कोशिका विभाजन में कौन सा हार्मोन आता है, ये वाला आपका ऑक्सीन हार्मोन। ठीक है, और पादप की वृद्धि के लिए कौन सा हार्मोन आता है, आपका ऑक्सीन हार्मोन। और इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं कि फसलों को गिरने से बचाने के लिए कौन सा हार्मोन काम में आता है, तो वो आपका आता है ऑक्सिन हार्मोन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑक्सिन हार्मोन। इसका आंसर होगा आपका ऑक्सिन हार्मोन। फर्स्ट लिख लेते हैं आप इसका आंसर सी, ऑक्सिन हार्मोन। एक सेकेंड, पेन चेंज कर लेते हैं। तो इसका हार्मोन, इसका आंसर क्या आएगा? Auxin hormone, option number C. ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number second, which of the following hormone in found in gaseous form. ऐसा कौन सा हार्मोन है जो कि गैसियस रूप में पाया जाता है, गैसीय रूप में पाया जाता है, गैसियस फॉर्म में पाया जाता है? तो हम लोगों ने पिछली बार जो चैप्टर पढ़ा था कि एक तो आपका वृद्धि हार्मोन होता है, एक आपका वृद्धि अवरोधक हार्मोन होता है। वृद्धि अवरोधक हार्मोन के अंदर एक हार्मोन पाया जाता है दोस्तों, जो कि आपका क्या काम करता है, जो कि गैसीय रूप में पाया जाता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए फ्लोरिजेंस, एब्सिसिक है हार्मोन, ऑप्शन सी है एथिलीन हार्मोन और ऑप्शन डी है ऑक्सीन हार्मोन। तो दोस्तों जो आपका एथिलीन हार्मोन है, एथिलीन हार्मोन कैसा होता है? आपके गैसीय रूप में पाया जाता है। एकमात्र हार्मोन जो कि किस रूप में पाया जाता है? आपके गैसीय रूप में पाया जाता है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Question number third, three question. तो name of name the plant hormone which is responsible for the ripening of fruits. देखो रिपिंग ऑफ फ्रूट्स का मतलब क्या होता है? रिपिंग ऑफ फ्रूट्स का मतलब होता है फ्रूट्स को पकाने के लिए। फ्रूट्स को पकाने के लिए कौन सा हार्मोन रेस्पॉन्सिबल है? तो यहाँ पे फलों को पकाने के लिए हमने ये भी पिछले चैप्टर में पढ़ा हुआ था, चैप्टर लास्ट वीडियो जो हम पढ़ेंगे तो वहाँ पता लग गया था कि हम लोगों को ऐसा कोई हार्मोन जो कि फलों को पकाने के लिए काम आता है। ठीक है, तो फलों को पकाने के लिए आपके ऑप्शन देख लीजिए। Option A ethylene hormone, option B auxin hormone, option C है ना ट्यूमरिक हार्मोन और ऑप्शन डी है ना साइटोकाइनिन हार्मोन। तो दोस्तों एथिलीन हार्मोन एक ऐसा हार्मोन है जो कि फलों को पकाने का कार्य करता है। तो इसका आंसर क्या होगा, है ना, इसका आंसर होगा ए। और देखिए ये जो हार्मोन है किस रूप में पाया जाता है? गैसीय रूप में पाया जाता है। और यही हार्मोन क्या काम करता है? यही हार्मोन आपका फलों को पकाने के लिए काम आता है, है ना। अगर हम बात करें कि भाई ऐसा कोई हार्मोन, कार्बाइड क्या होता है? कार्बाइड आपके बाहर जो आपके बाहरी रूप से कृत्रिम रूप से फलों को पकाने के लिए काम आते हैं। ठीक है, अगर पादप के अंदर कोई पादप पे अगर कोई फल लगा हुआ है तो उसको पकाने के लिए कौन सा हार्मोन काम आएगा? एथाइलिन हार्मोन काम आएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, question number four, which plant hormone is useful in making RNA and protein. देखो ऐसा कौन सा हार्मोन है जो कि कोशिकाओं में <laughs> आरएनए और डीएनए को बनाने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, जो आरएनए और प्रोटीन को तैयार करता है। तो ध्यान रखना एक ऑक्सिन हार्मोन होता है। ऑक्सिन हार्मोन क्या करता है? कोशिका विभाजन यानी सेल डिवीजन का काम करता है। और उस सेल डिवीजन के लिए, उस सेल डिवीजन के लिए दोस्तों प्रोटीन और आरएनए तैयार करने का काम कौन करता है? जो ऑक्सीन के साथ, जो ऑक्सीन की, ऑक्सीन हार्मोन की उपस्थिति में कार्य करता है। ऑक्सीन उप, की उपस्थिति में काम करने वाला जो हार्मोन है वो है आपका साइटोकाइनिन हार्मोन। कौन सा होता है? Cytokinin hormone. और साइटोकाइनिन ही हार्मोन क्या करता है? प्रोटीन और आरएनए को तैयार करने का काम करता है, जो कि आगे कोशिका विभाजन में सहायक होता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? साइटोकाइनिन। तो साइटोकाइनिन हार्मोन क्या करता है? आपके जो कोशिकाएं होती है, पादप कोशिकाएं, उसमें आरएनए और प्रोटीन को बनाने का कार्य करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है कि आपको चार चार लाइंस दे रखी, चार ऑप्शंस दिए हुए हैं और उनमें से जो भी इनकरेक्ट वर्ड है वो आपको बताना है। Which of the following statement is incorrect, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, इनकरेक्ट है, वो बताइए। तो ऑप्शन ए क्या आता है, ऑप्शन ठीक है, auxin are the most important plant of hormone, बिल्कुल है ना, जो आपका ऑक्सिन हार्मोन है एक महत्वपूर्ण हार्मोन है, ठीक है, पादप हार्मोन का एक महत्वपूर्ण भाग है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सेकंड की तरफ देखते हैं, auxin are the produce produce at the region of है ना एलोगेशन, तो विस्तार के क्षेत्र में ऑक्सीन का उत्पादन किया जाता है। ये थोड़ा सा अलग है कि विस्तार के क्षेत्र में ऑक्सीन का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट ऑप्शन, तीसरे ऑप्शन की तरफ चले जाते हैं। ठीक है, तीसरा ऑप्शन क्या कहता है, indole acetic acid I A A is a principal auxin, बिल्कुल कि जो जो ऑक्सीन हार्मोन होता है उसका रासायनिक नाम मैंने बोला था कि जो आपका रासायनिक नाम किसका, ऑक्सीन हार्मोन का रासायनिक नाम क्या होता है, इंडोल थ्री एसिटिक एसिड, तो इसे ए ए आई के नाम से भी क्या बोला जाता है, पुकारा जाता है। तो ऑप्शन सी भी ठीक हो गया कि भाई जो इंडोल एसिटिक एसिड है वो किसका केमिकल नेम हो गया, ऑक्सीन हार्मोन का, ठीक है, जो कि रिलेट करता है किससे, ऑक्सीन हार्मोन से। ऑप्शन फोर की तरफ चलते हैं, auxin are also important in the regulating the fall of the living and fruits, बिल्कुल देखिए क्या कह रहा है कि ऑक्सीन जो हार्मोन है वो पत्ती और फलों के पतन को नियंत्रित करने के लिए महत्वपूर्ण है, बिल्कुल है ना, तो इसके लिए ये भी सही हो गया। तो ऑप्शन बी हमें देखने में आ रहा है कि जो ऑप्शन बी है ये थोड़ा सा अलग है इन सारी स्टेटमेंटों को, या ऑक्सीन के जो ऑक्सीन हार्मोन है उसके स्टेटमेंट को करेक्ट नहीं करता है। विस्तार के क्षेत्र में ऑक्सीन का उत्पादन किया जाना ये कुछ सही बात नहीं है, ठीक है। बाकी अगर सही बात की बात करें, ऑक्सीन हार्मोन इंपॉर्टेंट हार्मोन है, ठीक है। Indole A I A I I chemical name होता है किसका, ऑक्सीन हार्मोन का, ठीक है। और ऑक्सीन हार्मोन क्या है, आपके जो पाद जो पादप के जो फ्रूट्स होते, फल होते हैं, जो पत्तियां होती हैं, उनको गिरने से, उनको उनके झड़ने से क्या करती है, उनको उसको नियंत्रित करती है, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा इसका, ऑप्शन बी। इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ जाते हैं, Question number six, which plant hormone help in Breaking the dormancy of plant. तो देखो ये डोरमेंसी ऑफ प्लांट क्या होता है? डोरमेंसी ऑफ प्लांट होता है पौधों की जो निष्क्रियता होती है, जो पौधों की निष्क्रियता होती है उसको तोड़ने के लिए किस हार्मोन की आवश्यकता होती है? पादप की निष्क्रियता को तोड़ने के लिए कौन से हार्मोन की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों जो जिब्रेलिन हार्मोन होता है, ध्यान देना, जो जिब्रेलिन हार्मोन है एक प्रकार का वृद्धि हार्मोन है जो कि पादप को <laughs> वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली क्या करता है, हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली क्या करता है, ग्रोथ देता है, वृद्धि देता है, ठीक है। तो उसी में ही यही क्या करता है, जिब्रेलिन हार्मोन ही क्या करता है कि पौधे की निष्क्रियता को समाप्त करता है, उसको ब्रेक करने का काम करता है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, जिब्रेलिन। याद रखिए जिब्रेलिन हार्मोन, इसका आंसर क्या आएगा, जिब्रेलिन हार्मोन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which hormone is most in leaves and help in the blooming of the flower. ऐसा कौन सा हार्मोन है जो फूलों को खिलने के लिए मदद करता है? ऐसा कौन सा हार्मोन जो फूलों को खिलने के लिए रेस्पॉन्सिबल है? तो बेटा याद रखना फ्लावर का रिलेशन, फ्लावर का रिलेशन चार ऑप्शन दिए हुए हैं, देख लीजिए कौन कौन से दिए। Traumatic option A, option B auxin hormone, option C florigens and option D इनमें से कोई नहीं। बेटा जो फ्लावर शब्द से रिलेट कर रहा हो आप उस पर आंसर लगा दीजिए। तो flower, florigens, flower, florigens, flower, याद रखना कि जो फ्लोरिजेंस है वो एक ऐसा हार्मोन है जो कि फूलों को खिलने के लिए क्या करता है, रेस्पॉन्सिबल होता है, उसको खिलने के लिए उसका उत्तरदायी होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका आंसर सी, फ्लोरिजेंस हार्मोन, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ। Which plant hormone is formed in injured cell by which the injury of plant is healed. ऐसा कौन सा पादप हार्मोन है जो कि घायल कोशिकाओं में बनता है जिसके द्वारा पौधे, पौधों को ठीक या उसको रिपेयर किया जाता है, रिकवरी की जाती है, ठीक किया जाता है। तो ध्यान रखना एक हार्मोन, ठीक है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, टर्मेटिक हार्मोन, है ना। टर्मेटिक यानी इसे दोस्तों हिंदी में दर्दनाक हार्मोन भी कहा जाता है। टर्मेटिक हार्मोन को हिंदी में क्या कहा जाता है, दर्दनाक हार्मोन। और ये एक ऐसा हार्मोन है जो कि प्लांट की, पादप की जो, जो पूरी तरीके से जो क्षतिग्रस्त भाग हो जाता है उस क्षतिग्रस्त भाग को पूरा करने के लिए क्या आता है, मदद करता है, जिसे आप दर्दनाक हार्मोन भी कहते हैं या जिसे आप टर्मरिक हार्मोन भी कहते हैं, ठीक है। टर्मेटिक हार्मोन क्या हो जाएगा इसका आंसर बी, इसका आंसर क्या होगा, है ना, आंसर बी होगा, ऑप्शन बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे आ चुके हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए कि which of the following hormone help in the cell division and development in the presence of auxin hormone. तो दोस्तों याद रखो कि ऑक्सिन हार्मोन के प्रेजेंट में कौन सा हार्मोन कार्य करता है। एक ऐसा हार्मोन जो कि ऑक्सिन हार्मोन के प्रेजेंट में ही कार्य करता है। तो ध्यान देना दोस्तों, मैंने आपको बताया कैग, कैग यानी आपका वृद्धि हार्मोन, तीन होते हैं वृद्धि हार्मोन, सी ए जी, सी से क्या होता है साइटोकाइनिन, ए से क्या होता है ऑक्सिन हार्मोन, और जी से क्या होता है जिब्रेलिन हार्मोन। तो याद रखना कि जो आपका साइटोकाइनिन हार्मोन है वो सिर्फ और सिर्फ ऑक्सिन हार्मोन के प्रेजेंस में कार्य करता है। एक ऐसा हार्मोन जो कि, अ, ऑक्स-, जो ऑक्सिन हार्मोन के प्रेजेंस में काम करता है वो आपका कौन सा है, साइटोकाइनिन हार्मोन। और ध्यान देना कि जो ऑक्सिन हार्मोन होता है वो जो प्लांट सेल होती है उनका सेल डिवीजन करता है। ध्यान देना, ऑक्सिन हार्मोन प्लांट सेल की सेल डिवीजन करती है और उस सेल डिवीजन में जो हेल्प करने का काम होता है वो साइटोकाइनिन हार्मोन का होता है। याद रखना कि वो कौन होता है, साइटोकाइनिन क्या करता है उसमें, अ, रेस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, आंसर हो जाएगा इसका साइटोकाइनिन हार्मोन। आंसर क्या हो गया दोस्तों इसकी, साइटोकाइनिन हार्मोन एक ऐसा हार्मोन है जो कि ऑक्सिन हार्मोन के प्रेजेंस में काम करता है। ठीक है, और ये ही क्या हार्मोन है, यही आपकी कोशिका विभाजन है ना। ऑक्सिन हार्मोन जब कोशिका विभाजन कर रहा होता है तो उस कोशिका विभाजन के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ आपके सामने, name of the plant hormone which increase the activity of the activity of the cambium in the wooden plant. देखिए जी कि भाई लकड़ी के पौधे में कॉम्बियम की जो गतिविधि को बढ़ाने वाला जो प्लांट हार्मोन उसका नाम बता दीजिए, है ना। तो जो कॉम्बियम की जो गतिविधि है लकड़ी के पौधों में, ठीक है, जो, अ, बेसिकली जो इनकी जो विड्थ जो इंक्रीज हो रही है, याद रखना एक ऐसा हार्मोन जो लंबवत यानी कि वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों तरीके से ग्रोथ करता है वो कौन सा हार्मोन है। हमने पहले भी डिस्कस किया है कि ऐसा हार्मोन, ऐसा वृद्धि हार्मोन, ऐसा ग्रोथ हार्मोन जो वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली ग्रोथ करता है वो है आपका जिब्रेलिन हार्मोन, है ना। तो जो ऐसा पादप जो उसमें वर्टिकली सॉरी हॉरिजॉन्टली क्या कर रहा हो, ग्रोथ कर रहा हो एक तरीके से, तो कौन सा हो जाएगा आपका, वह आंसर हो जाएगा जिब्रेलिन हार्मोन। और इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए जिब्रेलिन हार्मोन। इसका आंसर क्या होगा आपका, जिब्रेलिन हार्मोन होगा। तो आंसर लिखेंगे ए जिब्रेलिन हार्मोन। ठीक है, तो दोस्तों ये आज हमने कुछ पादप हार्मोन के ऊपर क्वेश्चंस किए। बेटा इससे पहले दो लेक्चर्स हम लोग पादप हार्मोन को कंप्लीट करने में लगा चुके हैं। ठीक है, आज हमने उसके ऊपर बेस क्वेश्चन को कर लिया है। अब हम लोग अगली बार एक नए चैप्टर के साथ हाजिर होंगे, नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ठीक है, हम लोग बॉटनी से हम लोगों ने बायोलॉजी स्टार्ट की है। बॉटनी का हमने फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट, अ, ख़त्म कर दिया है आपका प्लांट हार्मोन का। नेक्स्ट हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट पे बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक है और ये कंपटीशन में पूछे जाने वाले क्वेश्चन, क्वेश्चन में से बहुत मेन क्वेश्चंस है, यहाँ से बहुत क्वेश्चंस आते हैं इस टॉपिक से, क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट। तो दोस्तों अगला जो लेक्चर आएगा क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट का ज़रूर देखें, और अभी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी क्या कर लीजिए, क्लिक कर लीजिए, क्योंकि आगे आने वाले जो अपडेट्स है बहुत ही अच्छे और ख़तरनाक होने वाले हैं। ठीक है, तो अभी के लिए आप सभी से धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।